कुमारडूबी रेलवे ओवरब्रिज समीप मोहल्ले में गोबर की गंदगी से ग्रामीण परेशान। कोविड महामारी के समय कुमारडूबी रेलवे ओवरब्रिज के समीप मोहल्ले के ग्रामीण गोबर की गंदगी से परेशान हैं। गोबर का गंदा पानी ड्रेन के रास्ते घरों में प्रवेश कर रहा है, जिससे महामारी फैलने की आशंका है। गंदगी के कारण कई लोग बीमार होने लगे हैं। वहीं इस गंदे रास्ते से होकर स्कूल, कॉलेज, बाजार और मंदिर जाने को लोग मजबूर हैं। आलम इतना भयावह हो गया है कि इस रास्ते से होकर कोई गुजरना नहीं चाहता है, परंतु वही मुख्य रास्ता है जिसे होकर ग्रामीणों को गुजरना पड़ता है। स्थानीय ग्रामीणों और महिलाओं का कहना है कि आसपास के भैंस और गाय का गोबर को नाले में बहा देते हैं, जिसके चलते स्थिति दिन प्रतिदिन बदतर होते जा रही है। अगर इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठाएगा तो महामारी फैलने से कोई नहीं रोक सकता। वहीं स्थानीय ग्रामीणों का कहना है कि इस मामले को लेकर कई बार मुखिया एवं स्थानीय जनप्रतिनिधियों को कहा गया, परंतु वे इस दिशा में कोई ठोस कदम नहीं उठाते, जिसका खामियाजा यहाँ के रहने वाले लोगों को भुगतना पड़ रहा है। मोहल्ले के लोगों ने स्थानीय जनप्रतिनिधि से सफाई की मांग की है। बताया कि मोहल्ले के नाले में आसपास के खटाल से गोबर लाकर गिरा रहे हैं, जिससे पूरा नाला जाम हो गया है। नाले का गंदा पानी सड़कों से होते हुए घरों में प्रवेश कर रहा है। नाले का यह पानी कुएं में गिरकर उसे प्रदूषित कर रहा है। ग्रामीणों ने जिला प्रशासन से गुहार लगाते हुए कहा कि जल्द से जल्द इसकी सफाई कराकर मोहल्ले में महामारी फैलने से रोकने का काम करें। गुहार लगाने में पवन जायसवाल, राजकिशोर जायसवाल, पीसी ठाकुर, दुर्गा देवी, अभिषेक जायसवाल, मंटू साहब, मनमोहन सिंह, सोनू सिंह, मुकेश साहु, सुरेश साहु समेत मोहल्ले के अन्य कई लोग शामिल हैं। आइए बात करते हैं स्थानीय लोगों से।
मतलब इन लोग का गोबर से सब लोग परेशान है, गंदगी से परेशान है। वहाँ तो कूड़ा फेंकने की जगह में गाय भैंस बंधा रहा है, पूरा उस वहाँ का गोबर नाली में जाता है, नाली जाम हो जाता है। इधर में पीछे जो हम लोग का घर के पीछे है, वहाँ गोबर इतना गिरता है, हाई गिरता है कि नाली हम लोग का हमेशा जाम हो जाता है। हमारे कुआँ में नाली का पानी जाता है, जिससे हमारा तो एज हो गया, मेरा तबीयत भी खराब रहता है इससे।
बहुत है सर, जैसे जाते हैं मुखिया पास और कहीं जाते हैं सफाई का कोई यहाँ पर जैसे वहाँ पर भी जाते हैं सफाई का कोई ध्यान नहीं देता। अब पब्लिक पर जब आ जाता है तो हम लोग तो मिल के साफ करते ही हैं, जैसे पैसा वो को मिला के साफ कर देते हैं, लेकिन यहाँ आम जनता कोई देखता नहीं। मुखिया पास जाते हैं या वार्ड वाला पास कहीं भी जाते हैं तो बोलता है इसका ना फंड में पैसा आती है और ना पैसा मिलता है, अपने कराइए। और इतना गंदगी में हम लोग हमेशा रहते हैं।
अगली खबर देखने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।